Hello everyone and welcome to Education Achievers. I hope you all must be doing well. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सिक्स्थ ऑफ दिसंबर से आप लोगों के UGC NET exam start हो चुके हैं। आज एट्थ ऑफ दिसंबर है एंड जिन स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम हो चुका है उनके अकॉर्डिंग G20 से रिलेटेड लगातार आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, चाहे वो शिफ्ट वन हो या शिफ्ट टू हो, दोनों ही शिफ्ट में G20 से रिलेटेड क्वेश्चंस देखे गए। तो आज की क्लास उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है जिन लोगों का अभी एग्ज़ाम नहीं हुआ है या जो लोग जून 2024 के एग्ज़ाम को टारगेट कर रहे हैं, उनके लिए भी ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है because G20 आपका करंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चंस पूछे ही जाएंगे। तो आज की इस क्लास में पहले हम G20 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, जैसे कि 2023 में थीम क्या रही, नेक्स्ट प्रेसिडेंसी किस कंट्री के पास रहेगी या वेन्यू क्या रहा इस बार, सब चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे एंड लास्ट में हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करेंगे। तो आप लोगों को शुरू से एंड तक पूरी क्लास को देखना है because ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, this is something about me and आप लोग Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हो। मैं वहाँ पर आप लोगों को टेली क्लासेस की फ्री पीडीएफ प्रोवाइड करती रहती हूँ। उसके साथ ही UGC NET exam से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होती है या फिर पीएचडी का कोई नोटिफिकेशन होता है वो भी मैं आप लोगों को वहाँ पर शेयर करती रहती हूँ। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले एंड आप लोगों को टाइम पर हर क्लास का नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं अपने आज के टॉपिक से, G20। अब ये G20 होता क्या है? देखो G20 की सबसे पहले आपको पता होनी चाहिए फुल फॉर्म। फुल फॉर्म क्या होती है इसकी? ग्रुप ऑफ 20, यानी कि इसमें 20 मेंबर्स शामिल हैं, ठीक है, इसीलिए इसको कहा जाता है ग्रुप ऑफ 20। अब वो मेंबर्स कौन-कौन से हैं इसको हम अभी आगे डिस्कस करेंगे। द G20 और group of 20 is an inter governmental forum. अब इंटर गवर्नमेंटल का क्या मतलब है? अगर इससे कोई आपका स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है तो देखो गवर्नमेंटल का क्या मतलब होता है, अगर कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है या गवर्नमेंट कॉलेज है, गवर्नमेंट कॉलेज का क्या मतलब है कि उसका सारा मैनेजमेंट गवर्नमेंट संभालती है। इंटर गवर्नमेंट का मतलब है कि वो चीज़ जिसको एक से ज़्यादा गवर्नमेंट मैनेज करती है, एक से ज़्यादा गवर्नमेंट अगर किसी चीज़ को मैनेज कर रही है साथ में तो उसको हम कहेंगे इंटर गवर्नमेंटल। तो ये G20 एक इंटर गवर्नमेंटल फोरम है जिसमें बहुत सारी गवर्नमेंट आपस में मिली हुई होती हैं। That brings together the world's twenty largest economy. और ये जो G20 है ये दुनिया का क्या करता है, ये दुनिया की 20 सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं को साथ लाता है। G20 was established in 1999, ये डेट आपको याद रखनी है। ये एक प्लेटफॉर्म है for finance ministers and central bank governors to discuss global economic and financial matters. जो G20 है उसमें अलग-अलग देशों के जो फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं, सेंट्रल बैंक के जो गवर्नर्स हैं, वो डिस्कशन करते हैं। किस चीज़ पर डिस्कशन होता है कि ग्लोबल इकोनॉमी को कैसे बेटर किया जाए, फाइनेंशियल मैटर्स पर डिस्कशन होता है, यानी कि वैश्विक तौर पर आर्थिक व्यवस्था को कैसे अच्छा बनाया जाए, इस चीज़ पर डिस्कशन होता है G20 की मीटिंग में। और ये कैसे होती हैं, ये एनुअली रखी जाती हैं। हर साल अलग-अलग देश के पास इसकी प्रेसिडेंसी होती है और ये वर्ल्ड की जो इकोनॉमी है उसको बेटर बनाने के लिए G20 की मीटिंग को रखा जाता है। इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1999 में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपको याद रखने हैं G20 से रिलेटेड। मेंबर्स की अगर बात करें तो इसमें 90 कंट्रीज शामिल हैं, प्लस यूरोपियन यूनियन भी इसका हिस्सा है, इसीलिए इसको ग्रुप ऑफ 20 कहा जाता है। तो ये चीज़ आप याद रखना, इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कंट्रीज़ जो मेंबर कंट्रीज़ हैं उसकी अगर बात करें तो Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, the United Kingdom and United States and EU. ये सब मिलकर आपस में कितने बनाती हैं? 20। इसीलिए इसको कहा जाता है ग्रुप ऑफ ट्वेंटीज। आगे बढ़ते हैं। अब ट्राइका से क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है कि ट्राइका क्या होता है। तो ट्राइका का मतलब है करंट, प्रीवियस एंड इनकमिंग जो प्रेसिडेंसीज हैं, यानी कि अब से पहले किसके पास रही, अभी फिलहाल किसके पास है प्रेसिडेंसी G20 की, एंड आगे फ्यूचर में, इन फ्यूचर किसके पास रहेगी, कौन संभालेगा। तो देखो 2022 में इंडोनेशिया के पास रही, करंटली 2023 में इंडिया के पास रही इसकी प्रेसिडेंसी, जो कि बहुत गौरवान्वित करने वाली बात है। ब्राज़ील के पास रहेगी 2024 में। तो अगर ट्राइका से क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको पता होना चाहिए कि करंट, प्रीवियस एंड इनकमिंग जो प्रेसिडेंसीज होती हैं उसको मिलाकर बनता है ट्राइका। जो हमारा प्रीवियस था वो था इंडोनेशिया, जो करंट है वो है इंडिया, जबकि इंडिया के पास अब खत्म हो चुकी है, अब ब्राज़ील को सौंप दी गई है। ठीक है, 30 नवंबर तक थी इंडिया के पास, लेकिन अब किसके पास है? ब्राज़ील के पास। तो 2024 में किसके पास रही? ब्राज़ील के पास। ट्राइका से क्वेश्चन पूछा जाए तो इंडोनेशिया, इंडिया एंड ब्राज़ील, इन तीन को आप आंसर करोगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। आपको ध्यान रखना है कि सेवनटीन्थ जो G20 मीट हुई थी वो हुई थी इंडोनेशिया में, जो कि 2022 में हुई। 2023 में यानी इसी साल किसके पास रही प्रेसिडेंसी? इंडिया के पास। और इंडिया में जो ये G20 मीट हुई ये कौन सा एडिशन था? इसका एटीन्थ एडिशन था। ये तीनों ही चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। G20 अगले साल किसके पास रहेगी? G20 की जो प्रेसिडेंसी है वो रहेगी ब्राज़ील के पास, और ये कौन, कौन सा एडिशन होगा? नाइनटीन्थ। तो जो एटीन्थ है वो हुआ इंडिया में और नाइनटीन्थ होगा ब्राज़ील में, और जो सेवनटीन था वो कहाँ पर हुआ? इंडोनेशिया में। ओके, आगे देखते हैं, अब G20, ये ट्वेंटी बना कैसे, इसकी शुरुआत कैसे हुई थी? तो G20 डायरेक्ट ट्वेंटी नहीं बना, बल्कि इसकी शुरुआत हुई थी जी सेवन से। शुरुआत कब हुई थी? 1975 में। ग्रुप ऑफ सेवन था ये पहले, ग्रुप ऑफ सेवन 1975 में बना, जिसमें था Japan, United Kingdom, United States of America, Italy, Germany, France and Canada. ये सात कंट्रीज शामिल थी जी सेवन में। तो स्टार्टिंग हुई 1975 से। उसके बाद इसमें एक को और शामिल किया गया रशिया को, और ये हो गया जी एट। कब हुआ? 1997 में। एंड then और ज़्यादा इसमें कंट्रीज़ जो हैं वो इसका मेंबरशिप उनको मिली, उसका इनका मेम, इसका मेंबर बनी G20। वो कब बनी? 1999 में, और ये पूरे हो गए 20। तो G20 से अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका आंसर होगा 1999, 1999 में G20 स्टैब्लिश हुआ था। जी एट से पूछा जाए तो 1997 एंड जी सेवन या फिर ग्रुप ऑफ 20 की शुरुआत जो हुई थी बेसिकली वो जी सेवन से हुई थी 1975 में। तो ये सारी कंट्रीज़ हैं, इसको आप देख सकते हो जो G20 का हिस्सा है, इसकी स्टार्टिंग कैसे हुई और G20 तक ये कैसे पहुंचा, इसको आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। इसका मैप भी हम लोग एक बार देख लेते हैं। ये जितना भी आप लोगों को ऑरेंज कलर दिखाई दे रहा है ये सब है G20 की कंट्रीज़ प्लस EU, और जितना भी स्काई ब्लू एरिया दिखाई दे रहा है आपको ये हैं गेस्ट कंट्रीज़। जिसके पास भी प्रेसिडेंसी होती है G20 summit की, उसके पास पूरा अधिकार होता है कि वो गेस्ट कंट्रीज़ को इनवाइट, कुछ कंट्रीज़ को इनवाइट कर सकता है एज अ गेस्ट। तो जितना भी स्काई ब्लू दिखाई दे रहा है वो रही गेस्ट कंट्रीज़, और G20 कौन सा होगा आपका, ये ऑरेंज कलर में जो भी एरिया दिखाई दे रहा है ये सब आपका क्या होगा, G20। ओके, अब G20 में शेरपा कौन होते हैं? शेरपा से भी आपने नाम सुना होगा शेरपा का। अब इसका शेरपा का मतलब क्या होता है? तो देखो, शेरपा जो है वो एक समुदाय का नाम है। नेपाल एंड तिब्बत में दुर्गम पहाड़ियों वाले इलाकों में ये लोग रहते हैं और इस समुदाय के लोग आज भी एवरेस्ट पर जो लोग ट्रैक ट्रैकिंग करते हैं उसमें उनकी हेल्प करते हैं, और इसीलिए इस कम्युनिटी को बहुत बहादुर माना जाता है। अब G20 में शेरपा का क्या मतलब है? All the countries participating in the G20 conference, he appoints one Sherpa on behalf of his country. जितनी भी कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं G20 कॉन्फ्रेंस में, वो अपना एक शेरपा अपॉइंट करती हैं अपनी कंट्री का। Sherpas from member countries represent their respective countries during the G20 conference. अब शेरपा जो होते हैं वो क्या करते हैं, जिस भी कंट्री का शेरपा होगा वो रिप्रेजेंट करेगा अपनी कंट्री को। In this conference, he not only helps his leaders, but his job is also to inform all the member countries about the policy decisions of his country.
अब ये जो शेरपा होते हैं किसी भी कॉन्फ्रेंस में, जो भी कॉन्फ्रेंसेज होती हैं उसमें ये अपने लीडर्स की हेल्प करने के साथ साथ इनकी खुद की कंट्री से रिलेटेड जो भी डिसीजंस होते हैं, जो भी पॉलिसीज़ होती हैं, उसको बाकी कंट्रीज़ को इन्फॉर्म करने का काम भी किसका होता है, शेरपा का। If understood in simple language में अगर हम समझें, the post of Sherpa is equivalent to that of ambassador. जैसे कि एम्बेसडर की पोस्ट होती है उसी तरीके से शेरपा होता है, तो शेरपा इक्विवेलेंट है as an ambassador. Sherpa is appointed by the government of the member countries. जो शेरपा है उसकी नियुक्ति सदस्य देशों की जो सरकार होती है वो करती है। अब G20 का जब वेन्यू है जिससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, उसको आपको ध्यान रखना है कि G20 summit 2022 में सेवेंथ थी, कब हुई, इंडोनेशिया में हुई, ठीक है। G20 summit 2023 यानी कि इसी साल जो हुई वो इंडिया में हुई, और ये कौन सा एडिशन था, एटीन्थ एडिशन था। नेक्स्ट ईयर जो होगी वो ब्राज़ील में होगी 2024 में, और ये कौन सा एडिशन होगा, नाइनटीन्थ। 2025 में इसका ट्वेंटीथ एडिशन होगा, और कब होगा, कहाँ पर होगा, साउथ अफ्रीका में। ये भी आप लोग याद रखना क्योंकि 2024 से तो क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, 2025 से भी अगर पूछा जाता है तो आपको पता होना चाहिए कि वो कहाँ पर होगी, साउथ अफ्रीका में। अब इंडिया में अगर हम बात करें G20 मीटिंग की 2023 में जो हाल ही में हुई है, ये एटीथ मीटिंग थी, ठीक है, अट्ठारहवीं मीटिंग थी G20 ग्रुप की, G20 summit की, जो कि 2023 में हुई इंडिया में। The summit is scheduled to take take place at Bharat Mandapam. ये नाम आपको याद रखना है, Bharat Mandapam international exhibition convention centre, Pragati Maidan, New Delhi. इसका वेन्यू कहाँ पर था, भारत मंडपम में ये हुई, प्रगति मैदान न्यू दिल्ली में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है आपको। It will be the first G20 summit to be held in India as well as in South Asia. ये भारत के साथ साथ दक्षिण एशिया में आयोजित होने वाला पहला G20 सम्मेलन था। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब थीम की अगर हम बात करें G20 summit की, तो ये समिट सबसे पहले तो हुई थी कब, कब हुई थी, 9 टू 10 सितंबर 2023 में इसको ऑर्गेनाइज किया गया। इसकी थीम क्या रही, इसकी थीम रही Vasudhaiva Kutumbakam, one earth one family one future. ये पूछ, ये कहा जाए तो ये भी सही होगा, ये कहा जाए ये भी सही होगा, दोनों ही ऑप्शंस करेक्ट हैं। और ये लिया किससे गया था, ये महाउपनिषद से लिया गया था, वासुदेव कुटुंबकम। तो one earth one family one future and या फिर वासुदेव कुटुंबकम, इसकी क्या रही थीम। ओके, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। ये इसका लोगो है, इससे भी आप लोग ध्यान रख सकते हो। अब इसके लोगो की अगर बात करें, लोगो से क्वेश्चंस बन सकते हैं। ये इसका लोगो है, इसकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो क्या हैं G20 के लोगो से related. The G20 logo is painted in the vibrant colours of India's national flag. जो G20 का लोगो है उसको पेंट किस तरीके से किया गया है, जो कलर्स हमारे इंडिया के फ्लैग में हैं वही कलर्स इसके G20 के लोगों में रखे गए हैं। ये जो है लोगो आपने देखा होगा कि हर बसों पर, ट्रेन पर, हर जगह आपको ये दिखाई दे जाएगा, ठीक है। तो क्यों था ये ऐसा? क्योंकि G20 की जो समिट है, वो G20 summit की जो प्रेसिडेंसी है वो इस साल हमारे पास रही थी, इंडिया के पास रही थी। तो इसमें saffron, white, green and blue colour का यूज़ किया गया, जो कि इंडियन फ्लैग के कलर्स हैं। India's national flower lotus in this logo reflects growth and amid challenges. इस लोगो में भारत का जो राष्ट्रीय फूल कमल है, ये चुनौतियों के बीच विकास को दर्शाता है। इसके साथ साथ जो अर्थ है, the earth reflects India's pro planetary approach to life in perfect harmony with nature. पृथ्वी प्रकृति के साथ पूर्ण सामंजस्य में जीवन के प्रति भारत के ग्रह समर्थक दृष्टिकोण को दर्शाती है। तो ये है पृथ्वी, जो कि किस कलर से है? ब्लू कलर से है, और बाकी ये है इसका पूरा लोगो, इसको आप ध्यान रखना। The word Bharat is written in the Devanagari script. अब ये जो G20 के लोगों के नीचे जो ये भारत लिखा हुआ है, ये किस स्क्रिप्ट में लिखा गया है? तो देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा गया है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। The prime minister underscored that the seven petals of the lotus represent seven continents. जो सेवन पेटल्स हैं, जो सात पत्तियां हैं इस कमल की, फूल की, तो ये seven continents and seven notes of music को दर्शाती हैं। तो ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है, लोगों से रिलेटेड एक एक चीज़ आपको याद रखनी। अब हम देखते हैं कुछ क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Question number one, how often is the G20 summit held? जो G20 की समिट होती है वो साल में दो बार होती है, एनुअली होती है, बाई एनुअली होती है, साल में दो बार होती है, साल एनुअली होती है या ट्राई एनुअली होती है या फिर क्वाड्र एनुअली होती है, ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर मैंने आपको अभी बताया था कि ये एनुअली होती है, यानी कि हर साल होती है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, what is the meaning of G20? G20 का अर्थ क्या है ये भी हम जानते हैं अच्छे से। ग्रैंड 20 नेशंस नहीं होगा, ग्रेट 20 कंट्रीज नहीं होगा, ग्रुप ऑफ 20 होती है इसकी फुल फॉर्म। तो आंसर सही हो जाएगा option number 3। Next, what is the official language of the G20 summit? G20 summit की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या होती है? इंग्लिश होती है, फ्रेंच होती है, स्पेनिश होती है, या फिर ये तीनों ही जो लैंग्वेजेस हैं वो ऑफिशियल लैंग्वेज होती हैं G20 summit की। यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number 4, because English, French and Spanish ये तीनों ही लैंग्वेज G20 summit की ऑफिशियल लैंग्वेज का हिस्सा है। अगला क्वेश्चन है, which of the following statements is correct about G20? अब ये स्टेटमेंट आपको ठीक से पढ़ने है और उसके बाद आंसर करना है। The presidency of G20 supported by a troika made up of the current, immediate, past and future host countries. इसकी बात हमने अभी की थी, बिल्कुल सही बात है। फर्स्ट ऑप्शन में ही हमें करेक्ट आंसर मिल गया।
बाकी का देख लेते हैं, the G twenty has a permanent secretariat, ये भी बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि इंटर गवर्नमेंटल फोरम है, हमने अभी पढ़ा था। In 2015 the G twenty presidency was held by China, ये भी गलत क्योंकि 2015 की तो चाइना में हुआ ही नहीं था। G twenty presidency rotates every two year, every two year में नहीं होती बल्कि एनुअली होती है, तो ये भी गलत हो जाएगा। आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। आगे बढ़ते हैं, question number four, where was the first summit of G twenty held? G twenty की जो फर्स्ट समिट है उसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? यूएसए यानी अमेरिका में हुआ था, ब्रिटेन में हुआ था, कनाडा में हुआ था या फिर फ्रांस में हुआ था। तो आपको याद रखना है जो सबसे पहला सम्मेलन हुआ था वो हुआ था अमेरिका यानी यूएसए, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपका option number one. Next, which of the following is not the member of the G twenty? G twenty का इनमें से कौन मेंबर नहीं है? इसीलिए मैंने कहा था कि मेंबर से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग किसी भी तरीके से कोई निमोनिक बनाकर या कैसे भी उन 90 कंट्रीज़ को याद रख लेना, प्लस ईयू। तो इसमें कौन सा जी ट्वेंटी का सदस्य नहीं होगा? इंडोनेशिया, सिंगापुर, मैक्सिको या फिर टर्की। तो मैक्सिको भी हमने अभी देखा, टर्की भी देखा, इंडोनेशिया भी हमने अभी देखा, क्योंकि हमारा जो पास्ट था वो क्या था, इंडोनेशिया। लेकिन जो सिंगापुर है वो जी ट्वेंटी का सदस्य या मेंबर नहीं है, इसीलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number two, Singapore. Next question, what is the theme of G twenty summit happening in India? India में जो G20 Summit हुई 2023 में, उसकी थीम क्या रही? Shaping an interconnected world, fighting poverty with rigidity, one earth one family one future या फिर मेकिंग द वर्ल्ड टुगेदर। अभी हमने समझा वासुदेव कुटुंबकम या फिर one earth one family one future क्या रही थीम रही G20 Summit 2023 की, इसीलिए the answer of this question will be option number three, one earth one family and one future. Next, where is the headquarter of G twenty? G twenty का हेडक्वार्टर कहाँ है? इंडिया में है, यूएसए या दोनों ही जगह है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमने अभी देखा था कि ये एक इंटर गवर्नमेंटल फोरम है, तो इंटर गवर्नमेंट फोरम है इसीलिए इसका कोई एक हेडक्वार्टर नहीं है, कोई एक स्पेसिफिक हेडक्वार्टर नहीं है, इसीलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि जो जी ट्वेंटी है उसका कोई भी परमानेंट सेक्रेटरीट या फिर हेडक्वार्टर नहीं है, ये चेंज होता रहता है होस्ट कंट्री के साथ साथ, इसीलिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question, PM Modi transferred the G twenty presidency to. PM Modi ने जो जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है वो किसको ट्रांसफर की है? ये तो हमने पढ़ लिया कि ब्राज़ील को ट्रांसफ़र की है। 2024 में किसके पास रहेगी प्रेसिडेंसी? ब्राज़ील के पास। अब हमें ये देखना है कि ब्राज़ील के प्रेसिडेंट कौन होंगे।
उन्हीं को दी जाएगी प्रेसिडेंसी। तो ये होंगे सरमन लूसिया या फिर जेर बोल्सोनारो या फिर लूला दा सिल्वा या फिर माइकल तेमर होंगे इसका सही आंसर। इनके नाम भी इतने अजीब होते हैं कि मुझसे पढ़े नहीं जाते। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, लुइस इनेशियो लूला दा सिल्विया ये ब्राज़ील के प्रेसिडेंट हैं और मोदी जी ने इन्हीं को ट्रांसफ़र की है 2024 के लिए प्रेसिडेंसी, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। अगला क्वेश्चन है, when was G twenty established? G twenty की स्थापना कब हुई? 1995, 1999, 1985 या फिर 2000। तो हमने अभी देखा था, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, 1999। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, India's presidency of G twenty ended on which of the following days? जो जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है जो इंडिया के पास थी 2023 में, वो समाप्त किस दिन हुई? 20 नवंबर को, 25 नवंबर को, 30 नवंबर को या फिर 5 दिसंबर को। तो आपको याद रखना है, मैंने अभी बताया भी था आप लोगों को, 30 नवंबर 2023 में जो हमारी इंडिया है उसके पास प्रेसिडेंसी ख़त्म हो गई, यानी कि समाप्त हो गई, इंडिया की प्रेसिडेंसी समाप्त हो गई 30 नवंबर 2023 में। करंटली अब किसके पास है? ब्राज़ील के पास। आगे बढ़ते हैं, who has inaugurated India's first model G twenty summit 2023? Bharat के पहले मॉडल जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किसने किया? तो 2023 का जो उद्घाटन है वो किया गया था ऑप्शन नंबर वन अमिताभ कांत के द्वारा, और इन्हीं को बताया गया कि शेरपा, जो शेरपा मैंने अभी आपको समझाया था, तो जो शेरपा रहे G20 Summit 2023 के इंडिया के, वो रहे अमिताभ कांत। आगे बढ़ते हैं, What was the theme of G20 summit to be held in Bali Indonesia in the year 2022? अब इंडिया का तो हमने दे देख लिया कि वासुदेव कुटुंबकम रहा थीम। अब इंडोनेशिया में जो G20 Summit हुआ था इंडोनेशिया के बाली में 2022 में, उसकी थीम क्या रही? Investing in a better future, trade and investment, protect world from COVID nineteen या फिर रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर। तो देखो कोविड नाइन्टीन का दौर तो था वो, लेकिन उसकी थीम कोविड नाइन्टीन नहीं रही। कंफ्यूज करने के लिए आपको ये थर्ड ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, recover together and recover stronger. COVID nineteen के टाइम पर ये थीम रही कि हमें साथ में रिकवर करना है और साथ में स्ट्रॉन्ग बनना है, इंडोनेशिया की ये थीम रही। आगे देखते हैं, when did India become a member country of G twenty? अब जो इंडिया है वो जी ट्वेंटी का हिस्सा या सदस्य देश कब बना? 1979 में बना, 1989 में बना, 1999 में बना या फिर 2009 में बना। तो देखो इस्टेब्लिश कब हुआ था जी ट्वेंटी? नाइनटीन नाइन्टी नाइन में, ये हमने अभी देखा। जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो कब हुआ था? 1999 में, और जब इस्टेब्लिशमेंट हुआ था तभी इंडिया इसका जो है मेंबर बन गया था। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री, जो इसका इस्टेब्लिशमेंट ईयर है वही रहेगा इंडिया की मेंबरशिप का ईयर।
आगे बढ़ते हैं, how did the G twenty start? G twenty की जो स्टार्टिंग हुई थी वो किससे हुई थी? जी नाइनटीन से हुई थी, जी सेवन से हुई थी, जी फाइव से हुई थी या फिर इनमें से कोई नहीं। अभी हमने समझा था जी नाइनटीन भी नहीं होगा, जी फाइव भी नहीं होगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू जी सेवन। पहले जी सेवन था, उसके बाद जी एट हुआ और उसके बाद क्या हुआ हमारा G twenty. Who presided over the first meeting of the G twenty summit? G twenty शिखर सम्मेलन की पहली बैठक की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? जॉर्ज डब्ल्यू बुश के द्वारा की गई, ओलाफ शुल्ट्स के द्वारा की गई, मारियो द्राघी के द्वारा की गई या फिर रॉबर्ट वालपोल के द्वारा की गई इसकी अध्यक्षता। तो हमने देखा कि सबसे पहली जो मीटिंग हुई थी वो यूएसए में हुई थी, यानी अमेरिका में हुई थी। उसी से आपको कनेक्ट करके याद रखना है कि इसकी जो सबसे पहली बैठक की अध्यक्षता है वो कहाँ, किसने की थी? वो की थी जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने। इसको आप कनेक्ट कर सकते हो, इसलिए यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। अध्यक्षता किसने की थी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की पहली बैठक की? जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने। अब ये आज का आपका होमवर्क क्वेश्चन है एंड आप लोगों को इसका आंसर देखते ही पता चल गया होगा, लेकिन फिर भी आप लोगों को कमेंट बॉक्स में इसका आंसर मुझे देना है ताकि मुझे पता चले कि कितने लोगों ने इस क्लास को शुरू से एंड तक देखा। आप लोग मेहनत करोगे तभी आपको मेहनत का फल मिलेगा। मैं भी मेहनत कर रही हूँ, आप लोग भी मेहनत करिए, साथ में मेहनत करते करते आगे बढ़ेंगे। ओके, तो who has chaired the G twenty summit two thousand twenty two? G twenty शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किसने की? इंडोनेशिया, न्यूजीलैंड, स्वीडन या फिर स्विट्जरलैंड। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताना एंड आप लोगों का अगर कोई डाउट रहता है तो वो भी आप लोग मुझसे पूछ सकते हो, मैं उसका आंसर ज़रूर करूँगी। That's all for today. I hope कि आप लोगों को आज का ये क्लास हेल्पफुल रहा होगा। अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, लाइक करना वीडियो को। मिलते हैं जल्द ही। Thank you so much and take care.